हेलो दिस रुष्टी वेलकम टू प्रत्योगितार दरपट वीडियो में हम बात करने वाली है अट्लांटिक घोष्णा की इसमें जानेंगे कि आकर अट्लांटिक घोष्णा क्या है साथ ये भी जानेंगे कि इस गोष्णा में किन-किन प्रमुख बिंदू पर चर्चा की हुआ है आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं देखें सायुक्तुराज अमेरिका और यूनाइटेट किंग्टम ने 21 सदी की यूएस यूके आर्थिक साज़तारी के लिए अट्लांटिक घोष्णा का समर्थन किया अट्लांटिक घोष्णा 1941 के अट्लांटिक चार्टर की याद दिलाती है जब ततकालीन अमेरिकी राष्टपती फ्रैंक्लीन डी रूस्वेल्ट और ततकालीन ब्रुटिस प्रधानमंत्री विस्टन चर्चिल ने दित्यों विश्यूदे के बाद अपने लक्षों के लिए एक रूप रेखा थैयार के थी आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे इसमें अटलांटिक घोष्णा का उद्देश क्या है इस गोष्णा का उद्देश वर्तमार यूग की चुनौतियों को प्रभावी धंग से संबोधित करने के लिए दोनों देशों के मद्द्र लंबे समय से चले आ रहे हैं गड़बंधन को अनुकूलित और काया कल्पित करना है आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं अटलांटिक घोष्णा का उद्देश स्वाच और संक्रमन और रास्ट्य सुरक्षा पर सहयोग को मजबूत करने के लिए एक रूप रेखा के रूप में कारे करना है चीन और रूस से खत्रों के जवाब में आर्थिक सुरक्षा को मजबूत करने के लिए एक घोष्णा पत्र तयार किया गया है आगे बढ़ेंगे देखेंगे कि और क्या कुछ है इसकी बिश्वेस्ताइं ब्रिटेन और संयोप्त राज अमेरिका अपनी आपूर्टिश फ्रिंखलाओं को मजबूत करेंगे की सफलताओं का लाब उठाना है आगे बढ़ेंगे दोनों राश्रेक महतपूर खनीज समझाते पर भी बादचित शुरू करेंगे जो यूके की कुछ फ़र्मों को यूएस इंफ्लेशन रिडक्शन एक्ट के तहत उपलब्ध टेक्स क्रेडिट तक पहुचने की अनुमत अधिता भी शामिल थी जो ब्रिटीस बेवसावों के लिए लाल फित अश्राही के बिना अमेरिकी संगठनों को स्वतंत्र रूप डेटा स्थानांत्रित करना आसान बना देगा आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे अट्लांटिक गोश्ण के पांच अस्तम कौन-कौन से सब्सक्राइब करना देख लेते हैं अट्लांटिक चार्टर क्या है इस पर चर्चा कर लेते हैं अखिरी अट्लांटिक चार्टर क्या है अगस्त 1941 में बृटीस पद्रानमंत्री विस्टन चर्चिल और अमेरिकी राष्टपती फ्रैंक्लीन डी रूजवेल्ट ने एक विश्व सांती के लिए गोश्णा पत्र पर हस्ताक्षर किये इसे ही अट्लांटिक चार्टर कहा जाता है आगे बढ़ेंगे और देख अमेरिका और ग्रेट बृष्टीन द्वारा दित्य विश्व यूद 1949 से 45 के बीच दौरान जारी एक संयुक्त गोश्णा पत्र था जिसमें यूद समाप्त होने के बाद विश्व के लिए एक बृष्टी कोड निरधारित किया गया था इस गोश्णा पत्र को सर्व अधिकार चुनने का अधिकार ब्यापार प्रतिबंदों में धील और यूदि के पश्षात नी स्त्रीकरण का अधिवचन इसके प्रमुख विंद्यों में शामिल थे इस दस्तावेच को 1945 में गठित संयुक्त राश्ट के स्थापना की दर्शा में पहला महतुपुर कदम म कोई भी छेत्रे लाब नहीं उठाने पर सहमती व्यक्त की गई थी और उन्होंने संबंदित नागरिकों की इच्छा के विरोध किये जाने वाले किसी भी शेत्रे परिवर्तन का विरोध किया जिन रास्ट्रों पर्योदी के दौरान दूसरे देशों के कबजा हो गया था उनकी सरकार गिर गई थी उनके लिए अपनी सरकार बनाने के लिए सहायता करना नागरिकों को अपनी खुद की सरकार चुनने का अधिकार होना चाहिए फिल्हाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही उम्मेद करते हैं कि वीडियो में दी गई जानकारी आप लोग को पसंद आ आई होगी वीडियो में देगे जानकाई पसंद आये तो हमारे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब कर सकते हैं साथ ही कॉमेंट में हमें पता सकते हैं थैंक यू झाल